ओम धन्मंतरे नमा आज हम रशोशास्त्र का कुछ और इंपोर्टेंट योगों के बारे में जानेंगे जो की एक्जाम के लिए इंपोर्टेंट है हैस। सबसे पहला योग यह संजीवनी बठी इसका नाम है संजीवनी बठी यानि जहाँ पर रोगी का प्राण संकत में आ जाता है तो वहाँ पर ये प्राण रख्षा करने वाला बठी है तो इसमें नमबर अब द्रग्स ही व विशेला द्रव्य है वच्छनावर भल्लातक भावना है गोमुत्रका और यह जो चार है वच्छा बिडंग पिपली नागर तो जहां पर आप चरक चिकिछावान में रसायन शेवन से पहले आचरे चरक बहते हैं कि संसोदन करना है तो जो संसोदना द्रव्य नो है नाइन सं प्रमाण है गुंजा प्रमाण यानि 125 mg लेकिन उसका जो डोजेस फर डिफरेंट डिजीजेस तो वह इंपोर्टेंट है और गुल्म में एक बटी देना है विशुचिका में दो बटी सरपदंग्स्ट्रा में तीन बटी और सन्निपात में चार बटी नेक्स्ट योगेंद तो यहां पर योगेंद्र रस में रससिंदुर, मुक्ता भस्म, अभ्रा भस्म, लगवा भस्म, स्वर्ना भस्म, बंगा भस्म बाकि जो पांच द्रब्या है तो वो सारे अर्ध भाग रहें कुमार कल्याण में क्या हो रहा है रससिंदुर, मुक्ता भस्म, अभ्रा भस्म स्वर्ना भस्म, स्वर्ना माक्षिग भस्म। और वहाँ पर भी भावना जो है घृतकुमारी सुरसे, ठीके, the only difference is कुमार कल्याण जो है वहाँ पर रहा सुर्णा माक्षिक और यहाँ पर सुर्णा माक्षिक के जगे पर बंगवस्मन, और उसका रेशियो में डिफ्रेंस आ रहा है, ठीके, तो वहाँ पर कुमार कल्याण म यह बंचलोचन, सित्ता और त्रिफला रश, योगवाही रश ही एस सर्वरोग कुलामतकृत, तो यह योगवाही रशों सदी है और सारे रोग का कुल को विनास करने वाला, रोगादिकार है इसके बहात अभ्यादी, नेक्स्ट इस बसंत मालती रश, रोगादिकार है जिर यानि 12345, स्वर्ण मुक्ता हिंगुल मरिच खरपर, यह क्रम को याद रखना है, भावना है इसमें क्रम स नवनेद का भावना दिया जाएगा और निम्बू स्वरसका, यानि पहले नवनेद बाद में निम्बू, अनुपान है इसका मधू और पिपली, रोगादिकार है ज बसंत मालती रशा, नेक्स्ट इस इच्छावेदी रशा, तो इसका नाम है इच्छावेदी, रभ्य संख्याए 7, पारद अगंध का टंकण मरिच, यह चार जो है उसको वानवान पार्ट हम लेंगे, बाकी रहे तीन रभ्य, त्रिब्रत सुन्ठी जोईपाल, जोईपाल म है पूर्ट है ना, यह उसका उनुपान, एक है उसका वेंग्रडेंट वह द्रोबुर्द, इंग्रेडेटिन वह क्या है लिए अनुपान होगा सितल जल रेचन को रोकने के लिए देना है उसे जलानुपान के साथ supporting है रेचन कराने के लिए थंडापनी अनुपान और अगर हुआ तो यह tut शुब रोकने के लिए उसे नजल का अनुपान और इसका भावना है कुमारी स्वरस, बटी मत्रा चण को प्रमाण में देते हैं, रोगादिकारे उसका रजरोध और कश्टार्तव, इसका नाम ही है रजप्रवर्तनी, यानि आर्तव स्रोतस में अगर अबरोध हो रखा है, तो रजप्रवर्तन जो है वो नहीं हो पा रहा है तो यह प्रवर्तन कराने वाला, यानि स्रोतस को सुद्ध करने वाला, यानि अपान वायु का जो मूढ हुआ है, तो उसको यह अनुलोमन करने वाला, तो काशी सब कुमारी हिंगु टंकन, यह चार द्रभ्य को सममत्रा, और धावना द्रभ्य रहेगा कुमारी स्वरस, और